Hello, Good Morning Everyone, Standard 3, Subject Mathematic Workbook Chapter 2, Fun with Numbers In our last video, we have completed till page number 38 and today we are going to start page number 39 Question number 37, Write in counts of 2 और यहाँ पे number है 101, 103, 105 यानि कि we have to add 2-2 numbers and write down the numbers of 10 यानि कि हमें क्या करना है कि यहाँ पे जो number से उसमें 2-2 को add करते जाना है यानि कि 2-2 को plus करते जाना है और यहाँ पे जो blank से उसे fill करना है तो देखो, first number क्या है तो कि 101 तो हमें क्या करना है कि plus 2 करना है यानि कि 101 plus 2 तो कि 103 103 plus 2 यानि कि 105 फिर यहाँ पे आएगा 105 plus 2 तो कि 107 107 plus 2 109 109 plus 2 111 111 plus 2 113 इस तरी कि से plus 2 तो कि 115 115 plus 2 117 117 plus 2 119 119 plus 2 121 121 plus 2 123 Similarly, यह 3 यह से करना है तो second है 159 157 और 155 Now see, यहाँ पे यह क्या हो रहा है तो कि यह decreasing order में है यह decreasing हो रहा है यानि कि यहाँ पे क्या करते थे हम 2 को plus करते थे तो यहाँ पे हम क्या करेंगे 2 को minus कर देंगे यानि कि minus 2 2 करते जाना है तो देखो 159 है तो हम 159 minus 2 तो कि 157 157-2, 155, 155-2, 153, 153-2, 151, 151-2, 149, 149-2, 147-2, 154, 145-2, 143-2, 141, 141-2, 139, 139-2, 137, इस तरीके से, ठीके, नाव थर्ड वन है, 640, 642, 644, अब यहां पे देखो, यह जो नंबर से वो increasing order में है, यानि कि increase होता जारा है, यानि कि जहां पे भी increasing order हो, वहां पे हम plus 2 करेंगे, और जहां पे भी decreasing order है, वहां पे हम minus 2 करेंगे, ठीके, प्लस 2, तो कि 654, 654, प्लस 2, 656, प्लस 2, 658, प्लस 2, 660, और प्लस 2, 666, नाव फोर्थ वन है, 226, 224, और 222, नाव सी, यहां पे हमने जो second में किया, इस तरीके से, यानि कि यह decreasing order में जा रहा है, तो यहां पे जो नंबर से, उसमें हम क्या करेंगे, तो कि 22 को minus करते जाएंगे, यानि कि यह नंबर है, 222, तो 222 minus 2, यानि कि 220, फिर आएगा 218, minus 2, तो कि 216, minus 2, तो कि 214, minus 2, 212, minus 2, 210, 208, 206, और 204, सब में क्या करना है, तो कि minus 2 करते जाएंगे, ठीके, Now, question number 38, write in counts of 3, अब यहां पे हमें क्या करना है, कि every time 3, 3 का जम करना है, यानि कि increasing order में हो तो हम को plus 3 करना है, और अगर increasing order में हो तो हमें minus 3 करना है, ठीके, तो देखो, first 430, 430 plus 3 करेंगे तो आएगा 433, 433 plus 3 करेंगे तो आएगा 436 plus 3 यानि कि 439, 439 plus 3 यानि कि 442, 442 plus 3 यानि कि 445, 445 plus 3 यानि कि 448, 448 plus 3 यानि कि 451 plus 3, 454, फिर आएगा 457, 560 और 563, इस तरिके से 33 का जम किया है, फिर second है, 383, 380 और 377, अब यहां पे देखो, यह जो नंबर से वो कहां पे जा रहा है, तो कि decreasing order में है, ठीके, यानि कि हम क्या करेंगे, तो कि minus 3 करेंगे, जो भी नंबर से महां पे, यानि कि हां पे है 377, तो हम करेंगे 377 minus 3, तो कि 374, 374 minus 3, यानि कि 371, 371 minus 3, यानि कि 368, 368 minus 3, यानि कि 365, 365 minus 3, यानि कि 362, 362 minus 3, यानि कि 359, 356, 353 और 350, इस तरीके से, ठीके, नाव थर्ड है 903, 906 और 909, अब याँ पे देखो, यह जो नंबर है वो increasing order में है, यानि कि हमें क्या करना होगा, तो कि plus 3 करना होगा, यानि कि यह जो नंबर से महां पे 33 का जंप किया है, 909 plus 3, यानि कि 912, फिर यापे 912 plus 3, यानि कि 915, 915 plus 3, यानि कि 918, फिर आइगा 921, 924, 927, 930, 933 और 936, इस तरीके से, ठीके, नाव 4 थे 708, 705 और 702, यह पे जो नंबर से वो decreasing order में जा रहा है, यानि कि यह जो नंबर से वहां पे हम क्या करेंगे, तो कि minus 3 करते जाएंगे, 702 minus 3 करेंगे तो answer आइगा 699, फिर minus 3 करेंगे तो आइगा 696, फिर 696 minus 3 करेंगे तो 693, इस तरीके से यहां पे जो नंबर से आएगा वो लिखेंगे 3, 3 minus करके ठीके, फिर question number 39 है, कि right in counts of 5, यहां पे क्या करना है, every time 5 का जंब करना है, यानि कि increasing order में हो तो plus 5 करेंगे और decreasing order में हो तो minus 5 करेंगे, तो यह आपको अपने आप homework में करना है, ठीके, यहां पे देखो यह number है 450, 455 और 460, यानि कि increasing order में जा रहा है, तो every time हम क्या करेंगे तो कि plus 5 करते जाएंगे और number यहां पे लिखेंगे, और यहां पे second है, तो कि 375, 370 और 365 यह number decreasing order में जा रहा है, तो यहां पे हम क्या करेंगे, तो कि minus 5 करते जाएंगे, जो भी number से वहां पे minus 5 करके यहां पे लिखेंगे, third है 890, 895 और 900, यह increasing order में जा रहा है, तो यहां पे हम plus 5 करेंगे, और यहां पे minus 5 करेंगे, तो इस तरीके से यह जो 4 है वो आपको अपने आप कर रहा है ठीक है फिर है question number 14 write in counts of 10 यहाँ पर every time हम क्या करेंगे तो कि 10 को plus करेंगे यानि कि increasing order में होगा तो plus 10 और decreasing order में होगा तो minus 10 तो देखो number है 660, 670 और 680 यह increasing order में है तो यहाँ पर every time हम क्या करेंगे तो कि plus 10 plus 10 ऐसे यानि कि यह number है 680 तो 680 plus 10 यानि कि 690 690 plus 10 यानि कि 700 700 plus 10 यानि कि 710 710 plus 10 यानि कि 720 720 plus 10 यानि कि 730 इस तरीके से 740 750, 760 और 770 सेकन है 840, 830 और 820 अब यहाँ पर देखो क्या किया है तो कि number से वो decreasing order में है तो हम minus 10 करेंगे यानि कि 820 minus 10 तो कि 810 810 minus 10 तो कि 800 800 minus 10 यानि कि 790 790 minus 10 यानि कि 718 फिर आएगा 770, 760, 750, 740 और 730 तो इस तरीके से यहाँ पर 535, 545 और 555 तो यहाँ पर जो number से उसमें increasing order है यानि कि plus 10 करके यहाँ पर नमबर लिखेंगे और यहाँ पर जो fourth है वहाँ पर 757, 747 और 737 यह जो number 7 decreasing order में है तो हम क्या करेंगे तो कि जो second में किया था उस तरीके से minus 10 यहाँ पर third में plus 10 और fourth में minus 10 करके यहाँ पर numbers लिखेंगे ठीके नाव question number 41 है right in counts of 20 अब यहाँ पर आपको every time 20 नमबर का जम करना है यानि कि increasing order में हो तो हम plus 20 करेंगे और अगर decreasing में order में हो तो जो भी नमबर है उसको minus 20 करेंगे तो देखो first है 400 फिर है 420 यानि कि 400 plus 20 करेंगे तो आएगा 420 420 plus 20 करेंगे तो आएगा 440 440 plus 20 करेंगे तो आएगा 460 460 plus 20 यानि कि 480 480 plus 20 is 500, 520 plus, sorry 500 plus 20 is 520 520 plus 20 is 540 then 560, 580, 600 and last 620 now second one 980, 880, 860 this number is in decreasing order so याँ पे हम क्या खने तो कि minus 20 यानि कि 860 minus 20 is तो कि 840 840 minus 20 is 820 820 minus 20 is 800 800 minus 20 is 780 780 minus 20 is 760 then 740, 720, 700 and last 760 680 and now second, sorry, third है 216, 236 and 256 this number is in increasing order याँ पे increasing order में हो रहा है तो आपे प्लस 20 करके याँ पे निमबर लिखेंगे यानि कि 256 plus 20 is 276 276 plus 20 is 296 then 316 इस तरीके से याँ पे numbers लिखेंगे जो मैंने लिखा है now 4, 380, 360 and 340 याँ पे decreasing order में है तो हम minus 20 करकते जाएंगे यानि कि 340 minus 20 320 इस तरीके से याँ पे numbers 20, 20 को minus करके लिखेंगे ठीके now question number 42 write in counts of 50 now see, याँ पे हम क्या करेंगे तो कि 50 का jump करेंगे increasing order में हो तो plus 50 करेंगे और अगर decreasing order में हो तो minus 50 करेंगे now see, first 400 फिर है 440 और 500 now 500 plus 50 550 550 plus 50 is 600 600 plus 50 is 650 650 plus 50 is 700 then 750, 800, 850, 900 and 950 okay now second number 940, 890, 840 now याँ पे एक decreasing order में है तो हम minus 50 करेंगे यानि कि 850 40 minus 50 तो कि 790 790 minus 50 is 740 740 minus 50 690 690 minus 50 is 640 then minus 50 करेंगे तो 590 then 540 490 490 440 and then last 390 इस तरीकें से याँ पे third है 150 200 and 250 याँ पे ये increasing order में है तो हम plus 50 करके याँ पे कि जो नंबर से वाँ पे plus 50 करते जाएंगे या वो लिखते जाएंगे और fourth है वाँ पे 705 655 और 605 ये जो नंबर से वो decreasing order में जा रहा है यानि कि हम minus 50 जो second में किया था उस तरीके से minus 50 करते जाएंगे और याँ पे numbers लिखेंगे ठीके तो आज हमने जो भी वक किया वो आपको अपनी workbook में complete करना है ठीके Thank you